आह, बुद्धू बुद्धू बुद्धू, सारा दिन इतना मेहनत करने के बाद तेरे पैर दबाने से मेरा जीवन सफल हो जाता है बुद्धू। वाह।
<laughs> आप ही तो मेरे इकलौते मालिक हैं, आप ही की सेवा करने के लिए तो मैं यहाँ आया हूँ मालिक। बताइए मालिक, मैं और क्या कर सकता हूँ जिससे मैं आपकी बेहतर सेवा कर सकूँ मालिक?
हम्म, तो जा तो मेरे लिए कुछ अच्छा खाना बना के लेके आ बुद्धू, मुझे बहुत भूख लगी है।
अच्छा मालिक, पूड़ी और आलू की सब्जी बना दो मालिक।
हाँ जा जा, वही बना, मुझे बहुत भूख लगी है।
हाँ हाँ, अभी जाता हूँ मालिक। हाँ? अरे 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 अरे, इतने चूहे हो गए हैं घर में कि क्या बोले, बस जहाँ देखो कुटूर कुटूर करते फिरते हैं। ए, जा बोल रहा हूँ ना, जा भागो यहाँ से, अभी क्या भी निकलो। अरे रे रे बाप रे, इन चूहों ने क्या सत्यानाश कर दिया, सारे के सारे आलू कुतर दिए। अब मैं मालिक के लिए आलू की सब्जी कैसे बनाऊंगा? मालिक, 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 मालिक,
क्या हुआ रे बुद्धू, इतना जोर जोर से क्यों चिल्ला रहा है तू?
मालिक, मैं क्या आपको शौक से जगा रहा हूँ? रसोई घर में सारे चूहों ने मिलकर सारे आलू कुतर दिए। अब मैं आपके लिए आलू की सब्जी कैसे बनाऊंगा बताइए?
अरे इन चूहों ने तो मेरी जिंदगी दुश्वार बना दी है। ये तो घर में सब्जी नहीं रखने देते हैं, आलू नहीं रखने देते। इन्हें पकड़ने के लिए कुछ व्यवस्था करनी होगी।
आप बिल्कुल चिंता मत कीजिए मालिक, मैं हूं ना यहाँ पे। आप सुबह उठ के देखिएगा, चूहों को मैं एक साथ पकड़ लूंगा। <laughs>
क्या बात कर रहे हो तुम, कैसे चूहों को पकड़ोगे?
ये सब आप मेरे पर छोड़ दीजिए मालिक। <laughs> मैं आपको रोटी और गुड़ देता हूँ, आप खा लीजिए और सो जाइए मालिक। हाँ, अब मैं रसोई घर में जाके अंधेरे में चुपचाप खड़े रहता हूँ। जैसे ही चूहे कुछ कुतरने के लिए निकलेंगे, मैं सबको फटाफट फटाफट पकड़ लूंगा। <laughs> हाँ, ये देखो सारे चूहे आ गए हैं लगता है। अब मैं सबको फटाफट बारी बारी से पकड़ लेता हूँ।
आहा, लग गई लग गई, बहुत जोर से लग गई। आहा, अरे बाप रे बाप, बहुत बदमाश चूहे हैं। रुक, अभी मैं तुझे मजा चखाता हूँ। रुक रुक रुक, कहाँ भाग रहा है?
ओ, ओ, मर गया रे, मर गया रे। ये क्या कर रहे हो तुम बुद्धू?
अरे मालिक, आपको लग गई, मैं तो चूहे को मार रहा था।
क्या चूहा? अरे चूहा मार रहा था कि मेरी जान ले रहा था तू? आ बुद्धू, अरे ये तेरी बुद्धि है बुद्धू, इस बुद्धि से तू चूहे पकड़ेगा बता।
मुझसे बहुत बड़ी भूल हो गई है मालिक, मुझे माफ कर दीजिए।
बुद्धू तू तो मेरी जान ही ले लेगा। जा जा, अब खाना खा के सो जा। कल सुबह बाजार में जाकर चूहे मारने की दवा ले आना, उसे आटे में गूंद कर चूहों को खिला देना। जा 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 सो जा।
चचा, ओ दुकानदार चचा,
हाँ बोलो, क्या चाहिए?
मुझे थोड़ा सा जहर चाहिए।
जहर? जहर क्यों चाहिए?
जहर खिलाऊंगा चचा।
खिलाओगे? किसको खिलाओगे? क्यों खिलाओगे?
अरे इतना सब कुछ मैं बता नहीं पाऊंगा चाचा। मालिक ने बोला है जहर लाने को, आपको देना है तो दो, नहीं तो मैं जा रहा हूँ। बाजार में जहर की कमी है क्या? <laughs> बहुत मिल जाएंगे।
अच्छा अच्छा, ये रहा, ये लो। ए, जरा तुम अपना नाम तो बता के जाओ।
मेरा नाम बुद्धू है, बुद्धू राम। अच्छा मैं चलता हूँ चाचा, अभी बहुत सारे काम पड़े हैं, सबको आज ही निपटाना है। <laughs> जा रहा हूँ। हाँ मालिक, देखिए मैं जहर लेके आया हूँ।
अरे वाह वाह वाह, जहर लेके आ गया तू। अब जा, रसोई घर में नए आटे की गोनी है, उसमें से आटा निकाल के ये जहर उसमें मिला दे। हाँ जा जा।
ठीक है मालिक।
मालिक ने कहा है जहर से आटा गूंदना, <laughs> लेकिन कितना आटा गूंदना है वो तो मालिक ने बताया ही नहीं। मैं एक काम करता हूँ, जब गूंदना है तो मैं पूरा ही आटा गूंद देता हूँ।
ये क्या, पुलिस मेरे घर में? क्या, क्या हुआ?
क्या बुद्धू राम इसी घर में रहता है क्या?
आ, हाँ, वो रहता तो है।
कहाँ है, कहाँ है वो?
आ, वो तो रसोई घर में है, आटा गूंद रहा है।
हाँ, मैंने बताया था ना, वो आटे में जहर मिलाने वाला है।
रसोई कहाँ पे है? चलो दिखाओ हमें।
हम्म।
अरे दुकानदार चाचा आप, अरे आपको मेरा घर किसने बताया?
सर सर देखिए सर, यही है वो जहर वाली बोतल, देखिए देखिए।
हम्म, ये तो मैं देख रहा हूँ, पूरी शीशी खाली है। इतने सारे जहर का तूने क्या किया? हाँ,
आटे के बोरी में मिला दिया, मालिक ने ही तो कहा था मुझे।
इस पूरे बोरे में तो कितने लोगों को ये जहर देके मारने का प्लान किया था तुम दोनों ने? हाँ,
क्या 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 कह रहे हो? वो आटा तो चूहे मारने के लिए गूंद रहा था, वो उसमें जहर मिला के।
चूहा, पुलिस देख के ही तुम्हें चूहे याद आ गए। हाँ, ए, तुम दोनों चलो थाने चलो, चलो मैं देखता हूँ वहां पर।
सच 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 मैं सच बोल रहा हूँ, वो चूहे मारने के लिए है।
मुझे थाने लेके जा रहे हैं क्या? छोड़ दीजिए, छोड़ दीजिए, मैं आपके पांव पड़ता हूँ, मुझे छोड़ दीजिए, मुझे छोड़ दीजिए, मुझे थाना लेके क्यों जा रहे हैं? छोड़ दीजिए, छोड़ दीजिए। ओ पुलिस चाचा, पुलिस चाचा। अरे बाप रे बाप रे बाप रे बाप रे।
ओह, लगती है लगती।
हाँ, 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 हाँ।
सर छोड़ दीजिए ना सर, छोड़ दीजिए, छोड़ दीजिए ना।
छोड़ दूंगा तुझे, तुझे छोड़ दूंगा। जहर खिला के तू दूसरों को मारना चाहता है? हाँ, आज तो तुम दोनों गए। हाँ, हाँ, हाँ।
अरे बाप रे बाप रे, मुझे बहुत लग रही है, लग रही है, लग रही है, मुझे बहुत लग रही है। छोड़ दीजिए, छोड़ दीजिए, छोड़ दीजिए, छोड़ दीजिए मुझे।
बुद्धू, तेरी वजह से आज पुलिस की मार खाने पड़ी मुझे। ओ।
सर, एक बात कहनी थी आपसे।
कौन सी बात?
आपने हमारे गांव के रघुराम और उसके नौकर बुद्धूराम को पकड़ के रखा है, ये हम जानते हैं, लेकिन आप नहीं जानते। आप मेरी बात का विश्वास करें, बुद्धूराम एक बहुत बड़ा पागल है। हम जो उसे बोलेंगे उसका उल्टा ही करता है।
हाँ सर, आप उन्हें छोड़ दीजिए ना।
छोड़ दूं मैं उन दोनों को छोड़ दूं? हाँ, वो लोग दूसरों को मारने का प्लान बना रहे थे और और तुम लोग सच बोल रहे हो, इस बात का विश्वास मैं कैसे करूं? कैसे करूं बताओ मुझे।
हाँ ये ठीक कह रहे हैं, मैं उनके साथ हूँ।
अरे आप यहाँ, स्वागत है आपका, आइए आइए आइए।
रघुराम बुद्धू को चूहे मारने के लिए दवा डालने बोला था, लेकिन बुद्धूराम एक नंबर का पागल है। सुनोगे, सुनोगे उसने मेरे साथ क्या किया?
बुद्धू, अरे मिश्रा जी के लिए पानी लेके आओ।
अच्छा मालिक, पीने के लिए चाहिए या नहाने के लिए?
मिश्रा जी के लिए एक नया कपड़ा निकाल के दे दे।
मेरी पत्नी के लिए मालिक ने एक नया कपड़ा लाके दिया था, वही दे देता हूँ मैं। <laughs> दरवाजा थोड़ा सा खोलिए ना, मैं आपके लिए नया कपड़ा लेके आया हूँ, खोलिए ना।
हाँ एक काम करो, मुझे हाथ में दो।
<laughs> लीजिए लीजिए।
अरे ये क्या दे रहे हो?
क्या हुआ मालिक, क्या हुआ? मालिक ने ही तो कहा था कि आपके लिए कपड़ा लेके आऊं। थोड़ा दिमाग लगा के नमक हटा के मैंने पूरा खाना बना दिया। आपको जितनी जरूरत है उतनी नमक ले लीजिए मालिक। <laughs> मुझ में दिमाग है मालिक, कम है लेकिन है।
<laughs> अब समझ में आया बुद्धू का। <laughs> ठीक है ठीक है ठीक है, मैं दोनों को छोड़ देता हूँ। <laughs>
मालिक मालिक जल्दी चलिए मालिक, जल्दी चलिए।
क्यों क्यों जल्दी जल्दी क्यों? हाँ?
वो जो जहर से आटा गूदा था ना, उसकी रोटी भी तो बनानी होगी ना, तभी तो सारे चूहे खाएंगे, तभी तो सारे चूहे मरेंगे।
अच्छा जल्दी चलू, तुझे चूहे भगाने हैं। अब तू घर पे चल, चूहों के साथ में मैं तुझे भी दौड़ा दौड़ा के भगाऊंगा। चला भगा।
मालिक मालिक मुझे छोड़ दीजिए मालिक, मालिक मैंने क्या किया है मालिक, मालिक मुझे छोड़ दीजिए मालिक, मालिक मालिक मुझे छोड़ दीजिए मालिक, मालिक मालिक मुझे छोड़ दीजिए मालिक।
अरे रुक, अरे रुक रे, मैं तुझे भगाऊंगा। अरे रुक, रुकना, रुक तो।
आ, मैंने कुछ नहीं किया है मालिक, आपने जो बोला था मैंने तो वही किया है ना मालिक, मालिक।